फॉर्म्स के ऑप्शन को सेलेक्ट कीजिए। सेलेक्ट करने के बाद रजिस्टर ऑफ shifting form 8 का जो ऑप्शन है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ आपको वो पहचान पत्र संख्या डालनी है जिसे आप शिफ्ट करना चाहते हैं एक पार्ट, एक अनुभाग से दूसरे अनुभाग में। फिल करने के बाद नीचे आपको प्रोसीड विद में सेम एपिक को सेलेक्ट करना है और फिल form 8 के को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप फिल form 8 पे क्लिक करेंगे आपको एप्लीकेंट की डिटेल दिखाई देगी, आप चेक कर लें। फिर जो रेडियो बटन है गोल, उसे आप सेलेक्ट कर लीजिए और नेक्स्ट करिए। नेक्स्ट करने के बाद आपको AC number, part number, serial number दिखाई देगा। वो देखने के बाद नीचे आप shifting ऑफ रेजिडेंस, इसको आपको सेलेक्ट करना है। अब आपको नीचे shifting ऑफ रेजिडेंस के नीचे दो ऑप्शन हैं, तो आपको with in assembly constituency select कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आप कौन से अनुभाग में शिफ्ट करना चाहते हैं वो अनुभाग आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट सेक्शन नंबर और नेम में, जैसे मैं 3 नंबर सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये सेलेक्ट करने के बाद आपको फिल form 8 पे क्लिक कर लेना है। अब आप प्रीव्यू के देखने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ आपको मतदाता की पर्सनल डिटेल जैसे नाम और एपिक नंबर दिखाई देगा। इसके ठीक नीचे आपको आधार नंबर फिल करना है। आधार नंबर के बाद मोबाइल नंबर और मोबाइल नंबर के बाद ईमेल आईडी, ये तीनों आपको फिल कर लेने हैं, तीनों ज़रूरी हैं। तीनों फिल करने के बाद आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करके आगे चलेंगे। मैंने तीनों फिल कर लिए हैं। अब आपको जो अब प्रेजेंट जो एड्रेस है ऑर्डिनरी रेजिडेंस प्रेजेंट का, वो आपको पूरा फिलअप करना है। आप बिल्डिंग का नंबर, स्ट्रीट एरिया, लोकेलिटी सब फिल करने के बाद आपको डॉक्यूमेंट देना है। जैसे आधार कार्ड में सेलेक्ट कर लेता हूँ और चूज़ फाइल पे क्लिक करके आपको उस डॉक्यूमेंट की फ़ोटो अटैच कर देनी है। फ़ोटो अटैच करने के बाद जैसे ही आप ओके करेंगे, थोड़े से टाइम के बाद आपकी फ़ोटो अटैच हो जाएगी। फिर आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ आप डिटेल्स चेक करके सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, पूरा फॉर्म का प्रीव्यू आपको दिखाई देगा। आप चेक कर लीजिए क्या पूरा फॉर्म ठीक है या नहीं। फॉर्म ठीक होने के बाद आप जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे आपको सक्सेसफुली का मैसेज मिलेगा और एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा जिसे आप फॉर्म को ट्रैक कर पाएंगे। इस तरीके से आप एक वोटर को एक अनुभाग से दूसरे अनुभाग में शिफ्ट कर सकते हैं और एक पार्ट से दूसरे पार्ट में भी शिफ्ट कर सकते हैं एक ही असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर। अगर आप एक एसी से दूसरे एसी में वोट को शिफ्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए हमारा दूसरा वीडियो है, आप इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक देख पाएंगे, तो उस वीडियो को आप चेकआउट कर सकते हैं। तो आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने बीएलओ साथियों के साथ इसे शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते रहें आपका अपना favourite channel Election Guide. Bye bye.